गुड मॉर्णिंग स्टुडेंट, आएम पारूल एंड टुडेज अवर टॉपिक इज़दा लैंग्विस्टिक कम्पोजिशन लास्ट टाइम हमने रूरल अर्बन कम्पोजिशन देखा था, अभी देखने हैं लैंग्विस्टिक कम्पोजिशन इंडिया इस लैंड ओफ लैंविस्टिक डाइवर्सिटी भारत के जो भूमियाओ विविदता में अनेकता है अगर हम गैरीशन के अकोर्डिंग बात करते हैं तो सर्वे ओफ इंडिया में जो है 1903 और 1923 के बाज 1903 से 1923 के एक 1179 लैंग्विज जो थी भारत में थी और जो इस इन दा कॉंटेस्ट अफ मोर्डन इंडिया देराट वाओ फ्वेंटी टो सेडूल लैंग्विज अन नंबर ओफ नोन सेडूल लैंग्विज भारत में अभी अगर हम करंट की बात करते हैं तो 22 जो है अनुशूचित भास आई हैं इस तरीके से गर हम देखते हैं तो भारत में जो है बाउंडरी जो है वो शार्प मैंटेन नहीं है लैंग्विजिक बाउंडरी जो है वो शार्प मैंटेन नहीं है अगर हम किसी एडिया के या किसी स्टेट के बोर्डर जोन की बात करते हैं तो वहां दोनों लैंग्विज जो है यूज होती है linguistic classification the speakers of major Indian language becomes the four language families which have their sub-families and branches or groups it can be better understand ठीक है अगर हम भारत की बात करते हैं भारत का जो speakers है उसमें 4 main language शो की गई है जो आपकी बुक की table number 1.2 में दी गई है next आपका religious composition religious religion is one of the most dominant force affecting the culture and political life of the most Indian आपका जो धर्म है वो आप आपको effect करता है culturally भी और politically भी since regional virtually the parameters in India almost the aspects of people, family and community lives क्योंकि mostly जो Indians रहते हैं उनके parameters उनकी family को देखकर लगाई जाते हैं is it important to study the religion composition of detail अब हम भारत का जो religion composition है उसको डिटेल में देखते हैं the special distribution of religion community country show that the contains the district having the large numerical strength of the religions अगर हम भारत में religion की बात करते हैं जैसा आपकी book की टेबल number 1.3 में दिखाया गाए तो Hindu, Muslim, Christian, Sikh, Buddhist and other ये group इंडिया में पाय जाता है सबसे ज़्यादा हिंदूज है ठीक है जो 80.5% है second number पे Muslim है 13.3 third number पे Christian 2.3 Sikh 1.9, Buddhist 0.9, Jain 0.4 और अधर्स में आते हैं आपके 0.6 student भारत के अंदर इतना चादा जो है आपका religions community इंडिया के अंदर रहती है तो इनके according भी इसका जो है composition रहता है next composition आपका होगा working झांपका होगा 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 है